हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. यदि आप सोशल मीडिया पे कोई वीडियो देख के ये समझते हैं कि आपका पेट या आपकी तोंद या आपका बेली फैट या आपका फैटी लिवर एक हफ्ते में, दो हफ्ते में ख़त्म हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, कोई पाउडर के बारे में यदि आप सोच रहे हैं, कोई लिक्विड के बारे में सोच रहे हैं, यदि कोई किट के बारे में आप सोच रहे हैं, तो आप रुकिए, समझिए, आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं। किसी दवाई से पेट कम करना, किसी दवाई से मोटापा कम करना, ये सब आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है, जानलेवा हो सकता है। और यदि ऐसा आप करते हैं तो इसके बाद आपको डेफिशिएंसी आ सकती है, मिनरल्स विटामिन की डेफिशिएंसी आप फेस करेंगे, एनोरेक्सिया आप फेस कर सकते हैं, डिप्रेशन आपको हो सकता है, एंजाइटी आपको हो सकती है और स्लीपिंग डिस्टर्बेंस हो सकता है। तो उसके साथ साथ और भी कुछ दूसरे साइड इफ़ेक्ट आपको आ सकते हैं। आपका गट का हेल्थ ख़राब हो सकता है और पेट का स्वास्थ्य फिर आपका होल लाइफ ख़राब रह सकता है। तो जादुई तरीके से पेट कम करने का जो तरीका है वो वैज्ञानिक नहीं है, वो मिथ है, वो केवल आपको मिसगाइड किया जा रहा है और केवल अपने वीडियो को सेंसिटाइज करने के लिए या वायरल करने के लिए या अटेंशन पाने के लिए कई बार बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे इस तरह के ट्रिक अपनाते हैं, तो वो आपके लिए हार्मफुल हो सकते हैं। सोशल मीडिया पे 80% वीडियो फैट को रिड्यूस करने के बारे में वैज्ञानिक रूप से बिल्कुल गलत हैं, उनका वैज्ञानिक कोई आधार ही नहीं है। तो आज हम ये बात करेंगे कि आपके अपने फैट को कैसे कम किया जा सकता है और नेचुरली कम किया जा सकता है, बगैर दवाई के भी कम किया जा सकता है। लेकिन सबसे पहली आवश्यकता ये है कि आपको ये जानना होगा कि आपके मोटापे के पीछे, आपकी बेली फैट के पीछे, आपकी जो बढ़ती तोंद है उसके पीछे, आपके फैटी लिवर के पीछे क्या बुनियादी कारण है। जब तक आप कॉज नहीं समझेंगे, जब तक आप कारण नहीं समझेंगे, तो आपका जो सॉल्यूशन है वो ख़तरनाक हो सकता है, फिर जानलेवा हो सकता है और वो आपको परेशान कर सकता है, बीमार कर सकता है। हाँ, यदि आपने प्रॉपरली कॉज को फाइंड कर लिया है, उस कारण को समझ लिया है जिस कारण ये सब हो रहा है, तो फिर आपका सॉल्यूशन भी ठीक ही होगा। तो सबसे पहले हम बेसिक बुनियादी बात ये समझेंगे कि आखिर मोटापा आता क्यों है। देखो, मोटापे के पीछे आने के पीछे एक सीधा सा कैलोरी कॉन्सेप्ट है कि हम जितना कैलोरी खर्च करते हैं उससे कुछ कैलोरी हम डेली बेसिस ज़्यादा लेते हैं। आप ये मानिए कि सपोज आप 1600 या 1500 या 1700 कैलोरी खर्च करते हैं और यदि डेली बेसिस आप 2000 कैलोरी लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि लगभग 300 कैलोरीज आपके पास डेली बचती है और जो बची हुई कैलोरी है वो बाद में एडिपोज टिश्यू यानी फैट सेल्स के रूप में बदल जाती है और उससे आपको मोटापा आता है। अब मोटापा बेली फैट क्यों होता है और पेट पे ही क्यों आता है, इसका बुनियादी मुख्य कारण ये है कि शरीर के अंदर जितना भी कंस्ट्रक्शंस, जितना भी मेटाबॉलिक वर्क, जितना भी प्रोडक्शन का जो वर्क है वो पेट के द्वारा ही होता है, वो गट के द्वारा ही होता है। और आपके जो मेटाबॉलिक सिस्टम है, यानी कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक जो आपका प्रोसीजर है, यानी कि खाने को पचाने की, खाने को प्रोसेस करने की जो प्रक्रिया है, वो पेट के लेवल पे परफॉर्म होती है। इसीलिए आप देखेंगे कि यदि आपको कोई मेटाबॉलिक problem है तो आपका जो फैट है वो पेट पर फैट ज़्यादा होगा, हाथ पैर आपके पतले होंगे, आप हाथ पैरों से वीक होंगे, मसल्स आपके पास नहीं होंगे और आपका जो बेली है उस पर फैट आपको ज़्यादा दिखेगा। तो इसका कारण ये है कि उसमें पेनक्रियाज की फंक्शनिंग, उसमें लिवर की फंक्शनिंग, उसमें इंटेस्टाइन की फंक्शनिंग, उसमें गॉल ब्लैडर की फंक्शनिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यदि इनकी फंक्शनिंग भी गड़बड़ आ जाए तो भी आपको फैट आ सकता है, तो भी आपको मोटापा आ सकता है। अब दूसरी बात यह है कि आप ये समझिए कि यदि आप कोई चीज़ एक्स्ट्रा अपने पेट के अंदर डाल रहे हैं और उसका यूज़ नहीं हो रहा है, वो प्रोसेस नहीं हो रही है, वो डिटॉक्सीफाई नहीं हो रही है और वो बाहर नहीं निकल रहा है एक्स्ट्रा फैट, तो फिर डिपोजिशन के रूप में, जमावड़े के रूप में, वो मोटापे के रूप में आपके सामने आएगा। तो सबसे पहले आप अपनी कैलोरी को कम करिए, कैलोरी की आवश्यकता जितनी है उतनी ही कैलोरी लीजिए, ओवर ईटिंग मत करिए और आप मंचिंग मत करिए। मतलब आप जब खाना खाते हैं तभी खाना खाएं, बीच में कुछ भी ना खाएं, क्योंकि जब आप बीच में कुछ खाते हैं तो जो बॉडी का जो प्रोसीजर है, जो मेटाबॉलिक, कैटाबॉलिक, एनाबॉलिक जो प्रोसीजर है वो गड़बड़ा जाता है और उसके गड़बड़ाने के कारण आपको कॉन्स्टिपेशन आता है और कॉन्स्टिपेशन के कारण आपका क्लीनिंग प्रॉपरली ना होने के कारण आपको फिर मोटापा देखा जाता है। अब हम आते हैं कि बेसिक बुनियादी कारण क्या होते हैं obesity के पीछे। देखो, वैसे तो कारण बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, एट और टेन रीज़न है कॉमनली, बट फोर एस का जो फॉर्मूला है, यानी कि चार मुख्य कारण हैं जो कि 90 परसेंट लोगों के फैट के पीछे, तौंद के पीछे रेस्पॉन्सिबल होते हैं, हम उनको आज समझते हैं। सबसे पहला कारण है आपका स्ट्रेस। देखो, स्ट्रेस में एक तो हम ज़्यादा खाते हैं, दूसरा स्ट्रेस के दौरान हम बीच-बीच में भी कुछ ना कुछ खाते रहते हैं और स्ट्रेस के दौरान जो सबसे गलत काम हम करते हैं कि हमारा लिक्विड इंटेक रिड्यूस हो जाता है, यानी पानी पीने की जो प्रक्रिया है वो बाधित होती है और स्ट्रेस में कोई भी इंसान पानी नहीं पीना चाहता। जबकि साइंस ये कहती है कि यदि आप अंडर स्ट्रेस हैं तो आप यदि अच्छे से पानी पीते हैं और ठंडी हवा में यदि आप वॉक करते हैं तो आपका स्ट्रेस 50 परसेंट कम हो जाता है। लेक ऑफ लिक्विड और स्ट्रेस में लगातार रहना, और स्ट्रेस से क्या होता है, कॉर्टिसोल हार्मोन्स बढ़ता है और कॉर्टिसोल हार्मोन्स आपका जो फैट एडिपोज टिश्यू का डिपोजिशन का जो प्रोसेस है उसको मल्टीपल कर देता है, उसको बढ़ा देता है, इस कारण आप मोटे होते हैं। दूसरा रीजन है स्लीप। स्लीप, कम स्लीप और स्लीपिंग डिस्टर्बेंस, ये आपके कॉर्टिसोल को और दूसरे हार्मोन्स को डिस्टर्ब करता है, डोपामाइन, सेरोटोनिन को, जिसके कारण आपको भूख ज़्यादा लगती है, आप ज़्यादा फैट एक्यूमुलेट करते हैं और आपको स्पाइसी ऑयली खाने का मन करता है। जो भी लोग स्ट्रेस में होते हैं या स्लीपिंग डिस्टर्बेंस होता है, आपने देखा होगा कि वो एक तो ज़्यादा खाते हैं, दूसरा उनको स्पाइसी ऑयली खाने का बहुत ज़्यादा मन होता है और उस कारण उनको मोटापे की जो कंप्लेंट है वो बनी रहती है। इसके बाद आता है sugar and sugar containing foods. Sugar किसी भी रूप में आपके लिए हार्मफुल है और शुगर से बने जितने भी प्रोडक्ट हैं, वो लिक्विड हो, वो सॉलिड हो, वो सेमी सॉलिड हो, एंड द वाइट जो फूड है, वाइट शुगर जो है वो रियल में पॉइजन है। वो आपको मेटाबॉलिक प्रोसेस को चेंज करता है, एनाबॉलिक कैटाबॉलिक जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं वो बदल देता है। प्लस शुगर के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिससे कि आपको एडिक्शन होता है। शुगर अपने आप में एक एडिक्शन है, यानी शुगर और शुगर कंटेनिंग फूड वैसा ही एडिक्शन है जैसा स्मोकिंग और अल्कोहल का एडिक्शन है। आ, उसके बाद आता है ट्रांस और सेचुरेटेड फैट। जितने भी ट्रांस और सेचुरेटेड फैट हैं ये आपके लिए हार्मफुल हैं, ये शरीर के लिए पॉइजन है। ट्रांस फैट और सेचुरेटेड फैट जो होते हैं उससे आपको आ, बहुत ज़्यादा कैलोरी मिलती है, बहुत ज़्यादा उससे एडिपोज टिश्यू फॉर्म होते हैं और उसमें मिनरल्स नहीं होते, विटामिन्स नहीं होते और सेचुरेटेड फैट में कोई प्रॉपर डाइजेशन भी वो आपका प्रमोट नहीं करता है। तो अब ये तो हुए कारण, लेकिन अब यदि मोटापा है तो उसका सॉल्यूशन क्या है? देखो, फाइव स्टेप फार्मूला मैं आपको दूंगा, लेकिन आप यदि इसको फॉलो करेंगे तो ये एक बहुत ही प्रभावी और साइंटिफिक सॉल्यूशन है। लेकिन ये ना सोचें कि एक दिन में ही जादू हो जाएगा, क्योंकि एक दिन में जादू और चमत्कार यदि होगा तो ये आपके जीवन के लिए बहुत खतरनाक भी होगा बाद में। सबसे पहली चीज़ है कि आप रेगुलरली एक पॉस्चर में लंबे समय तक ना बैठे रहें। यदि ये वीडियो आप देख रहे हैं और आप बैठे हुए हैं तो आप खड़े हो जाइए, थोड़ा सा वॉक करिए, बीच में स्ट्रेच करिए, बॉडी को सीधा करिए और बॉडी को थोड़ा सा खींचिए, मतलब स्ट्रेच करें बीच बीच में, थोड़ा सा वॉक करें, पॉस्चर को चेंज करें। सबसे पहली चीज़, एक पॉस्चर में लगातार बैठे रहना। सोशल मीडिया के एडिक्शन ने, सोशल मीडिया ने लोगों को एक एक पॉस्चर में बिल्कुल पैक्ड कर दिया है और उसने एक एडिक्शन का रूप ले लिया है। जैसे शुगर एडिक्शन है, स्मोकिंग एडिक्शन है, सोशल मीडिया का एडिक्शन है, एक नया एडिक्शन है कि लोग कंफर्टेबल चेयर पे बैठ के पूरे दिन उसी पॉस्चर में बने रहते हैं और उससे फिर देखा जाता है कि मेटाबॉलिक चेंज उनके अंदर आता है, क्योंकि ना वो वॉक करते हैं ना कोई एक्सरसाइज करते हैं। तो डेली बेसिस लाइफ में एक तो पॉस्चर चेंज करिए, बॉडी को स्ट्रेच करिए, दूसरा कुछ भी ना हो सके तो सीढ़ियाँ चढ़िए और वॉक करिए, टहलिए कम से कम, ये मिनिमम आवश्यकता है। यदि रेगुलर बेसिस आप कोई फिटनेस प्रोग्राम ज्वाइन कर सकें या एक्सरसाइज कर सकें या योग मेडिटेशन कर सकें तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। यानी एक हफ्ते के अंदर लोगों को 200 मिनट, मतलब on an average 40 minutes and the five day in a week exercise करना चाहिए, वॉकिंग करना चाहिए, डीप ब्रीदिंग करना चाहिए, या फिर आप सीढ़ियाँ चढ़ें या फिर आप पैदल चलें, तो इससे आपका जो पॉस्चर है उसके कारण जो प्रॉब्लम्स हुई हैं वो आपकी बॉडी में ठीक हो जाएंगी और आपकी obesity ग्रेजुअली नीचे आना शुरू होगा। अब दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं कि स्लीप की क्वालिटी को कैसे इम्प्रूव करें। स्लीप की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए आप 5 पीएम के बाद चाय कॉफ़ी ना पिएं, रात को अच्छे से शावर लें, अच्छे से नहाएं, रात में आप हल्का खाना खाएं, सोने से दो घंटे पहले आप खाना खा लें, रात को सोशल मीडिया के एडिक्शन यानी फ़ोन को एक टाइम के बाद ना देखें और सोने का और उठने का एक टाइम टेबल सेट करें। कुछ दिन के बाद देखेंगे कि आपका बॉडी का क्लॉक चेंज हो गया है और आपकी स्लीप की क्वालिटी भी बेटर हो गई है, क्योंकि रेगुलर एक्सरसाइज से न केवल स्ट्रेस कम होता है बल्कि आपकी स्लीप की क्वालिटी भी इन्हांस होती है। स्ट्रेस को कम करने के लिए आप पॉजिटिव एंगेजमेंट तलाशिए, नई किताबें पढ़िए, पैदल चलिए, सीढ़ियाँ चढ़िए और रेगुलर बेसिस एक्सरसाइज करिए और आउटडोर कोई गेम खेलिए। आउटडोर गेम खेलने से, एक्सरसाइज करने से आपका स्ट्रेस और आपकी स्लीप की क्वालिटी दोनों कम्प्लीटली ठीक हो जाएंगे। अब हम आते हैं फूड के लेवल पे। आप फाइबर फूड बढ़ाइए। फाइबर से मेरा मतलब है हरी सब्जियां, फ्रूट्स, वेजिटेबल, दालें, इनको बढ़ाइए और जितना भी ट्रांस फैट है, शुगर कंटेनिंग फूड है, आउटसाइड फूड है, आप उसको कम कर दीजिए। यदि आपको अच्छी क्वालिटी का फाइबर चाहिए तो वो आपको दाल से मिल सकता है, लेकिन दाल को खाने से पहले सिक्स टू एट आवर्स आप पानी में डालिए। उससे दो फायदे आपको होंगे। एक तो दाल के अंदर फाइबर का रेशियो बढ़ जाएगा, दूसरा दाल एसिडिक है वो एल्कलाइन हो जाएगी, तीसरा वो इजीली डाइजेस्ट होगी, उससे ब्लोटिंग नहीं होगा, उससे अफारा नहीं आएगा आएगा उससे गैस नहीं बनेगी, उससे आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि आप ट्रांस फैट और शुगर बिल्कुल कट कर दें। चाय कॉफ़ी ज़्यादा पीते हैं आप तो उसको लिमिटेड करें या फिर उसकी जगह ग्रीन टी लें। आ, शुगर जितना कम हो सके लिक्विड फॉर्म में कम से कम लें, यानी दूध में, चाय में या दूसरी चीज़ों में जब डायरेक्टली आप शुगर ऐड करते हैं उस शुगर को इमीडिएटली कट कर दीजिए। फिफ्टी परसेंट पहले कट करिए और फिर उसको बिल्कुल रिमूव करिए। शुगर की जगह आप नेचुरल शुगर, गुड़, शक्कर, कोकोनट शुगर या फिर आप जो खजूर आप खाते हैं, खजूर के अंदर भी अच्छा शुगर होता है लेकिन वो नेचुरल शुगर होता है, तो चीनी की बजाय आप बच्चों को खजूर दे सकते हैं, एक या दो या चार जितना भी वो खाना चाहें। तो ये एक नेचुरल शुगर का एक natural normal pocket friendly solution होगा। और सर्दियों में आप गुड़ शक्कर खाएं, बेसिकली जो गन्ने का शुगर केन का जो प्रोडक्ट है वो डायरेक्टली आपको हेल्प करेगा। इसके बाद आता है कि फाइबर में एक आदमी जनरली 10 से 15 ग्राम फाइबर लेता है नॉर्मल, और जो लोग बहुत ट्रांस फैट और शुगर लेते हैं वो केवल 8 से 10 ग्राम फाइबर लेते हैं। यदि आप फाइबर बढ़ा लेंगे, आप फाइबर 20 से 25 ग्राम फाइबर लीजिए तो आपको का एंजाइम्स का प्रोडक्शन अच्छा होगा, मेटाबॉलिक रेट अच्छा होगा और आपका obesity यानी जो मोटापा है वो घटना शुरू हो जाएगा। तो दो चीज़ें आपको इंक्रीज़ करनी है, एक तो फाइबर्स बढ़ाने हैं, एक आपको लिक्विड डाइट बढ़ानी है और तीसरा आपको एक्सरसाइज शुरू करना है और चौथा आपको एक पोस्चर में बैठे नहीं रहना है। ये सब चीज़ें बेसिकली स्टार्ट करिए। अब हम आते हैं, कुछ मेडिकल इशू भी होते हैं लोगों को कि जेनेटिक रीजन होता है मोटापे का, या कॉन्स्टिपेशन रीजन होता है, या पेट की खराबी रीजन होता है। तो उस केस में आप ईसब घोला is a good fibre for your health और मोटापे को कम करने में भी मदद करता है। दिन में आप एक से दो चम्मच ईसब घोल खाइए गर्म पानी के साथ, और रात को आप त्रिफला खाइए, दो से चार टैबलेट त्रिफला झंडू कंपनी का या फिर डाबर कंपनी का, या एक चम्मच पाउडर लीजिए रात को सोने से आधा घंटा पहले हल्के गर्म पानी के साथ। तो ईसब गोल और त्रिफला को का हेल्प आप ले सकते हैं मोटापा कम करने के लिए, तोंद घटाने के लिए, फैटी लीवर को कम करने के लिए। किसी भी इंसान का, यानी यदि आप मेल हैं तो आपका पेट का घेरा 38 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और यदि आप फीमेल हैं तो 35 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि आपका बेल्ट का घेरा इससे ज़्यादा है तो फिर आपको फैटी लीवर हो सकता है, गॉल ब्लैडर स्टोन हो सकता है, किडनी में स्वेलिंग हो सकती है और आपको आ, कुछ दूसरे problem भी हो सकते हैं। तो बेटर है कि एक अल्ट्रासाउंड यानी कि होल एब्डोमेन स्कैन करा लें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। ये सब लाइफ स्टाइल चेंज आपको खुद करना होगा, लेकिन यदि कोई मेडिकल इशू बनता है और कोई जेनेटिक मेडिकल रीजन है आपके मोटापे के पीछे, तो उसको क्लिनिकली मेडिकली डॉक्टर देख लेंगे और आपकी लाइफ स्टाइल चेंज के साथ साथ उसको भी आपको ट्रीट करना होगा, तो फिर आपका मोटापा, फैटी लिवर और तोंद बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यदि आपको हमसे कोई हेल्प चाहिए तो हमें आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं for online and personal consultation. Thank you very much and take care yourself.